समय की गहरी रात के अंधेरे में एक गांव में एक लकड़हारा रहता था, जिसे सभी लोग lalchi lakadhara कहकर जानते थे। इस लकड़हारे का दिल बस और बस पैसे कमाने में लगा रहता था। गांव वालों ने कहा, lalchi lakadhara, तुम्हारा दिल सिर्फ पैसे में है, हमें तो तुम्हारी आंखों में भी सिर्फ सोने की चमक ही दिखती है। एक दिन lalchi lakadhara ने सुना कि जंगल में एक बड़ा सा पेड़ है जिसमें सोने के फल होते हैं। lalchi lakadhara ने तुरंत सोने की चमक देखने के लिए जंगल की ओर रुख किया। जंगल में पहुंचकर उसने पेड़ की ओर बढ़ते हुए देखा कि पेड़ पर सोने के फल वाकई मौजूद हैं। lalchi lakadhara ने भागकर उन फलों को तोड़ा और अपनी खुशी में अपने घर की ओर बढ़ा। घर पहुंचकर उसने देखा कि उसके हाथों में सोने के फलों की चमक अद्भुत है, लेकिन उसकी दिल में अब भी कहीं खालीपन था। वह समझा कि पैसा और सोने के फल ही खुद में खुशियां नहीं ला सकते। उसने खुद से कहा, मैंने इतना सोना और पैसा कमाया, लेकिन इससे मेरा दिल संतुष्ट नहीं हो रहा।